हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? तो आज मैं आपको इस वीडियो में 21 सितंबर 2020 की नवीं कक्षा की गणित विषय की जो वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर चौंतीस, ये मैं आपको यहाँ पर सॉल्व कराने जा रही हूँ। इस वर्कशीट का टॉपिक है हमारे पास प्रायोगिक प्रायिकता। तो चलिए अपनी वर्कशीट को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले एंट्रीज फिल कर लेते हैं। क्या क्या एंट्रीज फिल करनी है यहाँ पे आपको? विद्यार्थी का नाम, यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है और यहाँ पर आपको आपके अध्यापक यानी कि टीचर का नाम लिखना है। यहाँ पर हमारे पास ये जो विषय है प्रायोगिक प्रायिकता, इसमें क्या क्या है? हमने जो पिछली वीडियो है उसमें पिछली वर्कशीट के टाइम में हमने ये पढ़ा था कि कोई भी घटना अगर हम उसको ई से प्रदर्शित करते हैं तो उसके घटने की जो प्रायोगिक प्रायिकता है उसके लिए हम किस सूत्र का प्रयोग करते हैं? इसका। इसके अनुसार पी ई पी ई का मान होता है अभिप्रयोगों की संख्या जिनमें घटना घटी है, यानी कि अनुकूल परिस्थितियों की संख्या, और उसके बटे में क्या? अभिप्रयोगों की कुल संख्या। जैसे कि हम वहाँ पर उदाहरण ले रहे थे सिक्के का, अगर हम किसी सिक्के को तीन बार उछालते हैं तो ये तो हमारे पास क्या हो गया, कुल अभिप्रयोग। और उस सिक्के में अगर हम ये देखें कि मान लीजिए हमारे पास दो बार चित्त का आना ज़रूरी है, तो ये दो बार चित्त का आना, ये जितनी बार आएगा, यानी कि चित्त अगर दो बार आता है जिस समय, तो वो हमारे पास क्या होंगे, अनुकूल अभिप्रयोग होंगे जिसमें हमारा चित्त आ रहा है, यानी कि ऐसे अभिप्रयोग जिनमें हमारी जो घटना है वो घटी है। तो ये हो गया है हमारे पास प्रायिकता का सूत्र। इस सूत्र का उपयोग करके हम यहाँ पर कुछ उदाहरण हैं उनको पहले सबसे पहले सॉल्व करते हैं। तो उदाहरण नंबर एक, इसके अनुसार टायर बनाने वाली एक कंपनी है, तय की गई उन दूरियों का रिकॉर्ड रखती है जिसके पहले टायर को बदलने की आवश्यकता पड़ी। कहने का मतलब ये है बच्चों कि यहाँ पर एक कंपनी है जो टायर बनाती है और उस कंपनी में क्या होता है कि जब टायर बनाए जाते हैं तो उनमें एक रिकॉर्ड रखा जाता है कि कितनी दूरी के चलने के बाद टायर को बदला जा रहा है। तो ऐसे में इन्होंने हज़ार स्थितियों के एक हज़ार स्थितियों के परिणाम हमें दिखाए हैं। देखिए यहाँ पर पहला कॉलम है दूरी किलोमीटर में, उसके बाद है बारंबारता। यहाँ पर हमारे पास कॉन्सेप्ट ये है कि चार हज़ार से कम तो बीस, इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारे पास जो टायर है वो चार हज़ार किलोमीटर से कम दूरी अगर तय करता है तो ऐसे केसेस इनके पास सिर्फ कितने आए हैं, बीस आए हैं, यानी कि उस समय सिर्फ बीस टायर को बदलने की ज़रूरत पड़ी है। और उसके अलावा चार हज़ार से नौ हज़ार किलोमीटर तक की दूरी तय करने पर जो टायर बदले गए हैं उनकी संख्या कितनी है, दो सौ दस। और नौ हज़ार एक से चौदह हज़ार तक दूरी तय करने पर जो टायर बदले गए हैं वो कितने हैं, तीन सौ पच्चीस। और उसके बाद चौदह हज़ार से अधिक दूरी यदि किसी टायर के द्वारा तय की गई हुई है तो उस समय में उस स्थिति में कितने टायर बदले गए हैं, यानी कि चार सौ पैंतालीस। अब यदि आप इस कंपनी से एक टायर खरीदते हैं तो इस बात की प्रायिकता क्या होगी कि पहला प्रश्न है चार हज़ार किलोमीटर की दूरी तय करने से पहले ही इसे बदलना आवश्यक होगा।
यहाँ पर इसका मतलब ये है कि जैसे हमने एक टायर ख़रीदा और टायर ख़रीदने के बाद हमने जो है वो हमारी दूरी तय की है। अब कितनी दूरी तय की है, तो यहाँ पर हमें कॉन्सेप्ट दिया है कितना कि अगर हमारे पास मान लीजिए हमने 4000 किलोमीटर की दूरी भी तय नहीं की है और हमारे पास ये ज़रूरत आ गई है कि हमें इस टायर को बदलवाना पड़ रहा है, तो इसकी प्रायिकता क्या होगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे कि अनुकूल अभिप्रयोग यानी कि ऐसे अभिप्रयोग जिसमें हमारी ये घटना घट रही है उनकी संख्या कितनी है। तो चलिए देखते हैं कि 4000 से कम दूरी तय करने पर कितने आपके पास टायर बदलवाए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आपके पास है 4000 से कम दूरी तय होने पर 20 टायर बदलवाए गए हैं, है ना। तो आप यहाँ पर कहेंगे कि 20 तो आपके पास क्या है, ऐसे अभिप्रयोग जिनमें आपकी घटना घटी है यानी कि जिनमें आप टायर बदलवा रहे हैं, और उसके बटे में आप क्या लिखेंगे, कुल अभिप्रयोग। तो कुल अभिप्रयोग यहाँ पर देखिए कितने हैं आपके पास, ये कितनी स्थितियाँ हैं, हज़ार स्थितियाँ हैं। इसका मतलब आपके अभिप्रयोगों की संख्या भी कितनी हो गई है, हज़ार। तो आप इसको लिखेंगे बीस बटा एक हज़ार, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा और फिर उसके बाद दो बटा सौ होगा। दो बटा सौ में आप अगर काटना चाहें तो दो एकम दो और दो पंच दस, यानी कि आप इसे एक बटा पचास ऐसे भी लिख सकते हैं। या फिर आप क्या कर सकते हैं कि जैसे आपके पास यहाँ पर दो बटा सौ है तो यहाँ पर आप देखिए कि नीचे कितनी ज़ीरोज़ हैं, दो ज़ीरोज़ हैं। तो ये जो भी आपका दो है इसके आगे आप क्या कीजिए कि दो अंक गिनकर दशमलव चिन्ह लगा दीजिए। तो हम यहाँ पर गिनेंगे, एक तो ये दो खुद है, फिर एक हमने ये ज़ीरो लिया, अब हो गए ना दो, तो यहाँ पर हमने ये दशमलव लगा दिया है। तो यहाँ पर आपका ये जो उत्तर बना ये क्या बन गया है, ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दो। तो ये हो गया है आपका ये वाला प्रश्न, ठीक है। अब अगले प्रश्न की बात करते हैं। इसके अनुसार कि इस बात की क्या प्रायिकता होगी कि यह 9000 किलोमीटर से भी अधिक दूरी तक चलेगा। 9000 किलोमीटर से अधिक, तो 9000 किलोमीटर से अधिक में हमारे पास कितनी स्थितियां हैं, देखो ये वाला जो पहला केस है ये हमारे पास 4000 से कम का है, इसका मतलब हम इसे नहीं लेंगे। दूसरी जो स्थिति है वो 4000 से लेकर 9000 तक की है, तो इसका मतलब हम इस स्थिति को भी नहीं लेंगे। तीसरी स्थिति जो है वो हमारे पास क्या है, 9001 से है, 9001 से है, इसका मतलब ये हमारी 9000 से ज़्यादा है, तो हम इस स्थिति को यहाँ पर लेंगे। और उसके बाद 14000 से अधिक वाली स्थिति भी हमारी इसी में आ जाती है, तो हम 325 और 445 इन दोनों का यहाँ पर क्या कर लेंगे, प्लस कर लेंगे, यानी कि ये दोनों ही घटनाएं हमारे अनुकूल स्थितियों में आती है। तो यहाँ पर देखिए उस टायर की बारंबारता, यहाँ पर सेकंड में उस टायर की बारंबारता जो 9000 किलोमीटर से भी अधिक दूरी तय करेगा, कितने हैं यहाँ पर, 325 प्लस 445 और जोड़ने पर आपको कितना मिला, 770। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो 770 है ये आपके पास ऐसे अभिप्रयोग है जिनमें ये घटना घट रही है, और हम इसे भाग दे देंगे किससे, कुल अभिप्रयोगों की संख्या से, और वो कितनी है हमारे पास, 1000।
इसका मतलब सात सौ सत्तर बटा एक हज़ार। तो यहाँ पर एक ज़ीरो से ये एक ज़ीरो कट जाएगा और आपको मिलेगा सतहत्तर बटा सौ। नीचे दो ज़ीरो है, इसलिए हम ऊपर क्या करेंगे, दो अंक गिनेंगे और उससे पहले क्या लगा देंगे, दशमलव का चिन्ह लगा देंगे। तो इसका मतलब ये हमारा सेकंड क्वेश्चन का आंसर हो गया। इसके बाद इसी उदाहरण में हमारे पास तीसरा प्रश्न है और वो क्या है कि 4000 किलोमीटर और 14000 किलोमीटर के बीच की कोई भी दूरी तय करने के बाद इसे बदलना आवश्यक होगा। तो अब हम कहाँ से कहाँ तक की बात करेंगे, 4000 किलोमीटर से 14000 किलोमीटर के बीच की बात करेंगे। तो 4000 से कम, इसको तो हम यहाँ पर नहीं लेंगे। हम किस किस को लेंगे, 4000 से लेकर 9000 तक को लेंगे, 9001 से लेकर 14000 तक को लेंगे। क्यों? क्योंकि हमें क्या कहा गया है, 4000 किलोमीटर और 14000 किलोमीटर के बीच। तो यहाँ पर हमारे पास कितनी स्थितियाँ संभव हैं, ये देखिए 210 और 325, ये तो है हमारा 210 और ये 325। तो हम यहाँ पर इन दोनों को प्लस कर लेंगे और प्लस करने के बाद क्या करेंगे, कुल अभिप्रयोगों की संख्या यानी कि 1000 से यहाँ पर भाग कर देंगे। तो 535 बटा एक हज़ार आपके पास होगा। आप इसे 5 से काट सकते हैं, 5 से आप भाग देंगे तो ऊपर आपके पास बच जाएगा 107 और नीचे आपके पास क्या बचेगा, 200। या फिर अगर आप भाग देना नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्या करेंगे कि ये देखेंगे कि जो 1000 है, इस 1000 में आपके पास कितने ज़ीरोज़ हैं। तो यहाँ पर हमारे पास 3 ज़ीरोज़ हैं। तो हम ये जो 535 है इसमें क्या करेंगे, 3 अंक गिनेंगे, 1 2 3, और 3 को गिनने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर दशमलव का जो चिन्ह है वो यहाँ पर लगा देंगे। और दशमलव का चिन्ह लगाने पर हमारे पास क्या मिलेगा, ज़ीरो दशमलव पाँच सौ पैंतीस। तो ये हो गया हमारा पहला उदाहरण क्लियर, ठीक है। अब हम इसके बाद बात करते हैं अपने अगले उदाहरण की। उदाहरण दो, इसके अनुसार एक मौसम केंद्र के रिकॉर्ड को देखने से पता चलता है कि पिछले 250 क्रमागत दिनों में किए गए मौसम पूर्वानुमानों में से 175 बार उसके पूर्वानुमान सही रहे हैं। ये कह रहा है कि एक मौसम केंद्र है जो मौसम की सूचनाएँ देता है, कहता है कि मान लीजिए कि किसी दिन बारिश होगी या किसी दिन नहीं होगी, तो 250 दिन में से 175 बार यानी कि 175 दिन तो उसकी बातें सही निकलती है, यानी कि उसके अनुमान जो है वो सही निकलते हैं। लेकिन जो बाकी के बचे हुए दिन हैं, अगर हम 250 में से 175 को माइनस करें तो हमें कितना मिलेगा, 10 में से 5 गया 5 और फिर यहाँ पे बचेंगे 14, 14 में से 7 गए 7, तो हमें यहाँ पर मिलेंगे 75 दिन। इसका मतलब 75 दिन हमारे पास ऐसे हैं जब तो पूर्वानुमान कैसे होते हैं, गलत साबित होते हैं, और 175 दिन ऐसे हैं जब पूर्वानुमान क्या होते हैं, सही साबित होते हैं। तो अब हमें यहाँ पर क्या करना है, इसमें हमारे पास दो प्रश्न दिए हुए हैं, तो हम पहले प्रश्न को लेकर चलते हैं। इसके अनुसार एक दिन हुए दिन पर पूर्वानुमान के सही होने की प्रायिकता क्या होगी? सही होने की प्रायिकता पूछी है और दूसरे प्रश्न में हमसे सही न होने की प्रायिकता पूछी है। यानी कि ये दोनों बात जो हम यहाँ पर कर रहे थे, ये दोनों बात आपसे पूछी गई है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे कि हमारे अभिप्रयोगों की संख्या कितनी है। तो अभिप्रयोग यानी कि जितनी बार हमने यहाँ पर पूर्वानुमान लिए हैं, तो वो कितनी बार लिए हैं हमने? 250 बार। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास अभिप्रयोगों की संख्या यानी कि रिकॉर्ड किए गए दिनों की कुल संख्या कितनी है? 250 है। ठीक है, अब आपसे पहले प्रश्न में एक ही दिन हुए दिन पर पूर्वानुमान के सही होने की प्रायिकता, तो हम यहाँ पर लिखेंगे P और ब्रैकेट में क्या लिखेंगे? दिए हुए दिन पर पूर्वानुमान सही था, यानी कि इस घटना की प्रायिकता। तो वो कितनी स्थितियां हैं हमारे पास? 175 बार। तो हमने यहाँ पर 175 में 250 से भाग दे दिया है। ठीक है, जब आप भाग देंगे तो आपका ये भाग कट जाएगा, किससे? 25 से कटेगा। कैसे? 25 सत्ता 175 और 25 दस 250, तो आपको मिलेगा सात बटा दस, जिसको आप लिख सकते हैं जीरो दशमलव सात। ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास पहला भाग। अब हम दूसरे भाग की बात करते हैं। इसके अनुसार एक ही दिन हुए दिन पर पूर्वानुमान के सही न होने की प्रायिकता। तो सही न होने की प्रायिकता के लिए हमने अभी अभी किया भी था क्या, कि हमने 250 में से 175 को माइनस किया था और हमें कितना मिला था? 75। तो इसका मतलब 75 दिन हमारे पूर्वानुमान सही नहीं है, तो इनकी प्रायिकता क्या हो जाएगी? तो फिर हम 75 में भाग दे देंगे किसका? 250 का। तो 25 तिया 75 और फिर यहाँ पर कितना? 25 दस 250, तो हमें यहाँ पर मिलेगा ज़ीरो दशमलव तीन। ठीक है, तो आप यहाँ पर देखिए क्या कि आपको जब पूर्वानुमान सही था तब उसकी प्रायिकता आपको कितनी मिल रही थी? 0.7, और जब आपका पूर्वानुमान गलत है तब आपको प्रायिकता क्या मिल रही है?
ज़ीरो दशमलव तीन।
अगर इन दोनों मानों को प्लस कर दे, यानी कि कौन-कौन से मान, एक तो वो जब हमारा पूर्वानुमान सही था और दूसरे उस बात की प्रायिकता जब हमारा पूर्वानुमान सही नहीं था। अगर हम इनको जोड़ेंगे तो 0.7 और 0.3 इनको जोड़ने पर हमें क्या मिल जाता है? 1 मिल जाता है। इसका मतलब हमारे घटना के घटने की प्रायिकता और हमारे घटना के नहीं घटने की प्रायिकता, इन दोनों का जो प्लस हमें मिलता है वो किसके बराबर मिलता है? 1 के बराबर मिलता है। तो ये हो गए हैं हमारे दोनों उदाहरण। इसके बाद अब हम यहाँ पर अभ्यास प्रश्न जो कि हमारे लिए दिए हुए हैं उनकी बात करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर प्रश्न 1 देखते हैं।
इस प्रश्न एक में हमारे पास एक बारंबारता बंटन सारणी दी हुई है, जिसमें हमें एक ही कक्षा के 38 विद्यार्थियों के भार दिए हुए हैं, एक ही कक्षा के 38 विद्यार्थियों के भार, ठीक है। कैसे दिए हुए हैं? जैसे आप देखिए कि मान लीजिए किसी बच्चे का वजन 31 से 35 किलोग्राम के बीच में है, तो ऐसे कितने बच्चे हैं हमारे पास? 9। और जिनका वजन 36 किलोग्राम से 40 किलोग्राम के बीच में है, ऐसे कितने बच्चे हैं हमारे पास? 5। और जिनका वजन 41 से 45 किलोग्राम के बीच में है, उनकी संख्या है 14। 46 किलोग्राम से 50 किलोग्राम वाले बच्चों की संख्या है 3। और इसी प्रकार आगे भी हमें संख्या दी हुई है। अब हमसे यहाँ पर पूछा क्या है, इस बात की प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि कक्षा के एक विद्यार्थी का भार अंतराल 46 से 50 किलोग्राम में स्थित है। तो 46 से 50 किलोग्राम के बीच में हमें भार चाहिए, तो हम पहले प्रश्न के लिए यहाँ पर क्या लिखेंगे, पी किसकी प्रायिकता, कि विद्यार्थी जो भी है हमारे पास उसका भार क्या है, विद्यार्थी का भार 46 से 50 किलोग्राम में है। तो इसके लिए हम यहाँ पर देखेंगे क्या कि इसकी अनुकूल संख्या, तो 46 से 50 के बीच में देखिए कितने बच्चे हैं हमारे पास, 3 बच्चे हैं। और हमारे पास हम इसे भाग किससे देंगे, कुल अभिप्रयोगों की संख्या, यानी कि कुल विद्यार्थियों की संख्या से, और वो कितने हैं हमारे पास, 38। तो ये हमारा उत्तर हुआ तीन बटा अड़तीस, ठीक है। अब इसके बाद हम दूसरे प्रश्न की बात करते हैं। उसमें क्या है कि इस बात की प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि कक्षा के एक विद्यार्थी का भार 50 किलोग्राम से अधिक है। तो 50 किलोग्राम से अधिक जो भार है वो कितने बच्चों का है, 50 किलोग्राम से अधिक भार वाले विद्यार्थियों की संख्या बताइए कितने बच्चों का है। तो इसके लिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, देखते हैं। चलिए 51 से 55, यहाँ पर 46 से 50 तो इतने आ गए हैं, इसका मतलब 50 किलोग्राम तक के बच्चे यहाँ पर है। फिर है आपके पास 51 से 55, तो यानी कि 2 बच्चे हैं यहाँ पर, देखिए ये 2 ही है ना। और उसके बाद 56 से 60 वाले कितने हैं, 1 है। और 61 से 65 वाले कितने हैं, 4 है। तो इन सबको जोड़ दीजिए, 3 और 4 कितने हो गए, 7। तो इसकी प्रायिकता क्या हो जाएगी फिर हमारे पास, अगर हम इसे ई घटना से प्रदर्शित करते हैं तो प्रायिकता हमारे पास होगी 7 बटा कुल विद्यार्थी यानी कि 38। ये हो गया हमारा उत्तर, ठीक है। अब हम अपने अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगले प्रश्न के अनुसार फुटबॉल खेल के बारे में विद्यार्थियों का मत जानने के लिए 200 विद्यार्थियों का सर्वेक्षण किया गया, यानी कि सर्वे किया एक, और वो भी कितने बच्चों का, 200 बच्चों का, ठीक है। तो आप यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट रखिए दिमाग में क्या कि कुल आपके पास यहाँ पर विद्यार्थी कितने हैं, 200 हैं। तो हम यहाँ पर ले लेते हैं कि कुल विद्यार्थी बराबर 200। ये हो गया हमारे पास पहला कॉन्सेप्ट। फिर हमसे क्या कहा गया है, प्राप्त आंकड़े नीचे दी गई सारणी में है। क्या क्या मत पसंद करते हैं और पसंद नहीं करते हैं। इसका मतलब फुटबॉल को पसंद करने वाले कितने हैं यहाँ पर 135 और पसंद नहीं करने वाले कितने हैं हमारे पास पैंसठ। तो आपसे क्या कहा है, प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि यादृच्छिक चुना गया विद्यार्थी फुटबॉल पसंद करता है। अब आप बात कर रहे हो यहाँ पर फुटबॉल को पसंद करने की, तो अगर आप फुटबॉल के पसंद करने को ई घटना माने तो इसका मान क्या होगा। इसके लिए आप यहाँ पर देखेंगे फुटबॉल कितने बच्चे पसंद करते हैं, तो कितने बच्चे पसंद करते हैं फुटबॉल, 135। और इसे भाग किससे देंगे, कुल विद्यार्थियों से, जो कि कितना है 200। अब आप इसे भाग दीजिए, भाग देने पर आप यहाँ पर देखते हैं दो से भाग दीजिए पहले, दो छिंग बारह, आपके पास एक बचेगा पंद्रह यानी कि दो सत चौदह, फिर एक बचेगा तो हम दशमलव लगाकर फिर उस दशमलव यानी कि दस में आप भाग देंगे दो से तो दो पंच दस और बटे में कितना सौ। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर हम क्या कर सकते हैं, पाँच से काट दीजिए इसे, पाँच से इसे काटेंगे कितनी बार कटेगा सत्ताईस बार, सत्ताईस पंजा एक सौ पैंतीस और इसे काटेंगे तो पाँच चौक बीस यानी कि चालीस बार। तो आपका उत्तर आएगा यहाँ पर सत्ताईस बटा चालीस। ठीक है, अब आप ऐसे दूसरा देखिए, दूसरे में आपसे क्या कहा है कि ऐसे विद्यार्थी जो फुटबॉल पसंद नहीं करते हैं, अगर आप इसे एफ घटना से प्रदर्शित करें तो इसकी प्रायिकता क्या होगी, फुटबॉल पसंद नहीं करने वाले बच्चे, और वो कितने हैं पैंसठ, और आपके पास कुल विद्यार्थी कितने हैं दो सौ, तो आप पैंसठ में किससे भाग दे दोगे, दो सौ से भाग दे दोगे। चलिए इसे पाँच से काटिए, कितना मिला तेरह, और यहाँ पर क्योंकि तेरह पंच पैंसठ और यहाँ पर कितना चालीस। तो चलो क्रॉस चेक करके देखिए कि सही था या गलत था। अब जैसे आपने यहाँ पर देखा था कि जब आपके पास घटना की दो स्थितियाँ थी, यानी कि पूर्वानुमान का सही होना और नहीं होना, तो उन दोनों का आपके पास योग कितना आया, एक आया। ऐसे ही अब भी तो हमारे पास दो ही स्थितियां हैं क्या, कि या तो विद्यार्थी फुटबॉल को पसंद करते हैं या फिर फुटबॉल को पसंद नहीं करते हैं। तो हम यहाँ पर एक काम करते हैं, दोनों स्थितियों की जो प्रायिकता है उनको जोड़ देते हैं। तो सत्ताईस बटे चालीस प्लस तेरह बटे चालीस, जोड़ने पर आपके पास एलसीएम आता है चालीस, और सत्ताईस और तेरह कितना हो गया चालीस, तो चालीस बटा चालीस यानी कि एक। इसका मतलब हमारा उत्तर एकदम सही है। तो ये हो गई है हमारी आज की वर्कशीट। अगली वर्कशीट का भी सोल्यूशन लेने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching my channel.